प्यारे बच्चों आज हम शुरू कर रहे हैं कक्ष्वा पांच हिंदी का पाठ अठा रहा चुनौती हिमालाई की तो चलिए पाठ को शुरू करते हैं जोजीला पास से आगे चल कर जवाहर लाल मातायान पहुँचे तो वहां के नव युवक्कुली ने बताया शाब सामने उस पर्व से ढखे पहाड के पीछे अमरनाथ की गुफा है बच्चों जोजीला पास या जोजीला दर्रा हिमाले की पर्वतों में हैं और ये एक बहुती सकड़ा दर्रा है लेकिन शाब रास्ता बहुत तेड़ा है किशन ने कुले की बात काटी बहुत चड़ाई है और शाब दूर भी है पहाडी भाशा में बच्चों साहब के लिए शाब सब्द का यूज किया जाता है कितनी दूर जवाहर लाल ने पूछा आठ मेल शाब कुली ने जल्दी से उत्तर दिया बस तब तो जरूर चलेंगे जवाहर लाल ने अपने चचेर भाई की और प्रश्न सूचक द्रिस्टी डाली प्रश्न सूचक द्रिस्टी का मतलब है कि प्रश्न पूछती हुई भाशा में उनकी और देखना दोनों कश्वीर घुमने निकले थे और जोजिला पास से होकर लद्धा की इलाके की और चली आये थे अब अमारनाच जाने में क्या पत्ती हो सकती थी फिर जवाहर लाल रास्ते की मुश्किलों के बारे में सुनकर सफर के लिए और भी उत्सुक हो गए कौन-कौन चलेगा हमारे साथ जवाहर लाल ने जानना चाहा तुरंत किशन बोला शाब मैं चलूंगा भेड़े चराने मेरी बेटी चली जाएगी अगले दिन सुबह तड़के तयार होकर जवाहर लाल भाहर आ गए आकाश में रात्री की कालिमा पर प्रातह की लालिमा फ्यलती जा रही थी तिबबती पठार का द्रश्य निराला था दूर दूर तक वनस्पती रहित उजार चटानी इलाका दिखाई दी रहा था वनस्पती रहित उजार चटानी इलाके से मतलब है ऐसी चट्टाने जहां पर कोई भी पेड़ पोधे न हूँ और केवल चट्टाने ही चट्टाने नजर आए उदास वी के बर्फ से ढखे चट्टानी पहाड सुबह की पहली किर्णों का इस पर्ष पाकर ताज की भाती चमक उठे बच्चों जब बर्फ पर सूरे की किर्णे पड़ती हैं तो बहुत चमकता है दूर से छोटे छोटे ग्लेशियर ऐसे लगते मानो स्वागत करने के लिए पास सरकते आ रहे हूं सर्थ हवा के छोके हड़ियां तक ठंड़क पहुचा रहे थे जवाहर ने हथेलियां आपस में रगड कर गरम की और कमर में रसी लपेट कर चलने को तयार हो गए हिमाले की दुर्गम परवतमाला मुह उठाय चुनाती दे रही थी जवाहर इस चुनाती को कैसे नस्युकार करते भाई, किशन और कुली सभी रसी के साथ जुड़े थे किशन गडेरिया अब गाइड बन गया गडेरिया होता है भेडों को चराने वाला बस आठ मेल ही तो पार करने हैं जोश में आकर जवाहर लाल चड़ाई चड़ने लगे यूँ आठ मेल की दूरी कोई बहुत बड़ी होती नहीं होती लेकिन इन पहाडी रास्तों पर आठ कदम चलना दूबर हो गया एक-एक डग भरने में कठिनाई हो रही थी रास्ता बहुत ही वीरान था पेड़ पोधों की हरियाली के अभाव में एक अजीब खालीपन सा महसूस हो रहा था कहीं एक फूल दिख जाता तो आखों को ठंड़क बिल जाती दिख रही थी सिर्फ पत्री लिचटाने और सफेध बर्फ फिर भी इस गहरे सन्नाटे में बहुत सुकून था एक और सूं सूं करती बर्फीली हवा बदन को काड़ती तो दूसरी और ताजगी और इस्पूर्ती भी देती जवाहर लाल बढ़ते जा रहे थे जो जो उपर बढ़ते गए त्यों त्यों सांस लेने में दिक्कत होने लगी एक कूली की नाक से खून बहने लगा बच्चों जैसे जैसे हम जमीन की सतह से उपर की और बढ़ते हैं पहाडों की और बढ़ते हैं तो हमारी सांस लेने में तकलीफ होती है क्योंकि वहाँ पर वायू का दबाव कम हो जाता है और वायू के दबाव के कम होने से सांस लेने में परेशानी आती है और हमारे खून के जो हमारे सर्कुलेशन है उस पर असर पड़ता है जल्दी से जवाहर लाल ने उसका उपचार किया खुद उन्हें भी कनपटी के नसों में तनाव मसूस हो रहा था लगता था जैसे दिमाग में खून चड़ाया हूँ फिर भी जवाहर लाल ने आगे बढ़ेने का इरादा नहीं बदला थोड़ी देर में बर्फ पढ़ेने लगी फिसलन बढ़ गई चलना भी कठिन हो गया एक तरफ धकान उपर से सीधी चड़ाई तभी सामने एक बर्फिला मैदान नजर आया चारों और हिम शिकरों से घीरा वहा मैदान देवताओं के मुकुट के समान लग रहा था प्रकृती की कैसी मनुहर छटा थी आखों और मन को तरो ताजा कर गई बस एक जलक दिखा कर बर्फ के धुंदलके में ओजल हो गई दिन के बारह बजने वाले थे सुभ़ चार बजे से वे लोग लगा तार चड़ाई कर रहे थे शायद सोलह हजार फिट की उचाई पर होंगे इस वक्त अमरनाथ से भी उपर पर अमरनाथ की गुफा का दूर दूर तक पता नहीं था इस पर भी जवहार लाल की चाल में न धिला पन था न बदन में सुस्ती हिमालय ने चुनोती जोदी थी निर्गम पत पार करने का उस सहा उन्हें आगे खीच रहा था निर्गम का आर्थ होता है जहां पर चलने में परेशानी हूँ शाब लोट चलिये वापस कैम्प में पहुंसते पहुंसते दिन ढल जाएगा एक कुली ने कहा लेकिन अभी तो अमर्नात पहुंचे नहीं जवाहर लाल को लोटने का विचार पसंद नहीं आया वह तो दूर बर्फ के उस मैदान के पार है किशन बीच में पोल पड़ा चलो चलो चड़ाई तो पार कर ली अब आधे मील का मैदान ही तो बाकी है कहा कर जवाहर लाल ने ठके हुए कुलियों को उत्साहित किया सामने सपार्ट बर्फ का मैदान दिखाई दे रहा था उसके पार्फ दूसरी और से नीचे उतर कर कुफा तक पहुँचा जा सकता था जवाहर लाल फूर्ती से बढ़ते जा रहे थे दूर से मैदान जित्रा सपार्ट दिख रह था असलियत में उत्रा ही उबड़ खाबड था ताजी बर्फ ने उची नीची चट्टानों को एक पतली चादर से ढखकर एक समान कर दिया था गहरी खाईयां थी, गड़े बर्फ से ढखके हुए थे और गजब की फिसलन थी कभी पैर फिसलता और कभी बर्फ में पैर अंदर धस्ता धस्ता जाता, बहुत नाप नाप कर कदम रखने पड़ रहे थे ये तो चड़ाई से भी मुश्किल था, पर जवाहर लाल को मज़ा आ रहा था तभी जवाहर लाल ने देखा, सामने एक गहरी खाई, मुँ फाड़े निगलने के लिए तैयार थी अचानक उनका पैर फिसला, वे लड़ खड़ाए और इससे पहले की संभल पाएं, वे खाई में गिर पड़े शाब गिर गए, किछन चीखा जवाहर, भाई की पुकार, वादियों की शांती भंग कर गई, वे खाई की और तेजी से बढ़े रसी से बंधे जवाहर लाल हवा में लटक रहे थे उफ, कैसा जटका लगा, दोनों तरफ चटाने ही चटाने, नीचे गहरी खाई जवाहर लाल कसकर रसी पकड़े थे, वहीं उनका एक मात्र सहारा था जवाहर, उपर से भाई की पुकार चुनाई दी मुहू उपर उठाया, तो भाई और किशन के धुंदले चहरे, खाई में चांकते हुए दिखाई दिये हम खीच रहे हैं, रसी कसके पकड़े रहना, भाई ने हिदायत दी हिदायत देना मतलब समझाना जवाहर लाल जानते थे कि फिसलन के कारण यूँ उपर खीच लेना आसान नहीं होगा भाई, मैं चटान पर पैट जमाल लूँ, वहाँ चिल्लाए खाई की दिवारों से उनकी आवाज टकरा कर दूर दूर तक गूँज गई हलकी सी पैंक बढ़ा, जवाहर लाल ने खाई की दिवार से उभरी चटान को मजबूती से पकड़ लिया और पत्रीले धरातल पर पैट जमाल लिये पैरों तले धर्ती के एहसास से जवाहर लाल की हिम्मत बढ़ गई घबराना मत जवाहर भाई की आवाज सुनाई दी मैं बिल्कुल ठेक हूँ कहकर जवाहर लाल मजबूती से रसी पकड़ एक एक कदम उपर की और बढ़ने लगे कभी पैर फिसल था कभी कोई हलका फुलका पत्थर पैरों के नीचे से सरक जाता तो वह मन ही मन काप जाते और मजबूती से रसी पकड़ लेते रसी से हतेलिया भी जैसे कटने लगी थी पर जवाहर ने उस तरफ ध्यान नहीं दिया कुली और किशन उन्हें खीच कर बार बार उपा चड़ेने में मदद कर रहे थे धीरे धीरे सरक कर किसी तरह जवाहर लाल उपर पहुंचे मुड कर उपर से नीचे देखा कि खाई इतनी गहरी थी कि कोई गिर जाये तो उसका पता भी न चले शुक्र है भगवान का भाई ने गहरी सांस ली शाब चोड तो नहीं आई एक कुली ने पूछा गर्दन हिला कपड़े जाड जमाहर लाल फिर चलने को तयार हो गए इस हाथसे से हलका सा जटका जरूर लगा फिर भी जोश ठंडा नहीं हुआ वह अब भी आगे जाना चाहते थे आगे चलकर इस तरह की गहरी और चोड़ी खाईयों की तादाद बहुत थी खाईया पाल करने का उच्चे सामान भी तो नहीं था निराशो कर जवाहर लाल को अमर्नाथ तक का सफर अधूरा छोड़ कर वापस लोटना पड़ा अमर्नाथ पहुँचने का सपना तो पूरा ना हो सका पर हिमाले की उचाईया सदा जवाहर लाल को आकरशित करती रही बच्चों जवाहर लाल ने हिमाले की चुनोती को जो स्युकार किया वो आपको कैसा लगा और हिमाले की यात्रा का वर्णन करते समय लेखक ने यहाँ पर कितना सुन्दर चित्रण किया है मानो हम स्वय भी उसी जगा पर हूँ इस पूरे बढ़नन को हमारे लिए लिखा है सुरेखा पढ़न्दी करने अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे नए वीडियो से अपडेट होने के लिए बैल आइकन को प्रेस करें और हाँ वीडियो को शियर करना न भूलें थैंक यू